आधार सेवा केंद्र जलालाबाद में मारा मारी धूप में तपते रहे लोग 200 रुपए लेकर बनाए जा रहे आधार जैसा कि आधार सेवा केंद्र डाग घर जलालाबाद की मंडी परिशिद में इस्तित है जहां आधार बनाने का कारे चल रहा है कई दिनों से यहां लोग आते हैं लेकिन उन्हें लोटा दिया जाता है आज की डेट फिक्स की गई थी लेकिन वहां आधार संशोधन बने आधार बनने के लिए भारी भीड उमर पड़ी लेकिन वहां के लोगों का आरोप है कि जो व्यक्ति डाक खाने के पीछे की खिरकी से 200 रुपए देता था उसे आगे लाइन में लगा कर आधार बना दिया पर आपको क्या क्या समस्या आ रही है अच्छा तो यहां पर आपको आधार कार्ड नहीं बनाया जा रहा है अच्छा तो अधिकारियों ने क्या कहां आप से आज क्या समस्या आ रही है आपको आज नहीं हो पाएगा अच्छा तो आपके क्या मांग है आप क्या चाहते हैं कि मलब यह समस्या कटम हो इसके लिए आप क्या मांग करना चाहते हैं अम ही गाह रहे हैं मुझेजेकं काम भेवास लौट जए किस परकार से पोष्वास देना चाहती है कि कि परकार से काम भेवास यह लोग कैसे काम करें या सरकार कैसे काम करें कि कि सी को दिक्कत ना हो है है कि काम हमें होग हैS अ ів यहां कि अधिकारी लोगे अपनी ही मनवानी कर रहे हैं यहां कोई भी मेंटिनेंस नहीं बनाए है इसलिए यहां देखो यह भगदर्मची है तो आप क्या कहना चाहते हैं हम यहीं कहना चाहते हैं साप कि यह गाऊं कामप्लग लगवाए जाय हैáng तो क्या नाम करवान को कंदी नजिवाश्य करेचार समित मेट है चाहत। क्या समस्या है आधार कराने यहां तो जो आधार कर नहीं हो रहे हैं यहां जो डेली लोटाते हैं कई वार बुला चुके अधिकारी अब उतके बाद में आज भी चुदा तारी को बुला चुदा तारी को भी आज भी कर दिया कि अब यादी लोट जाओ बां कि अगयाला से लाइंसे अच्छा अच्छा